Hello friend, welcome to FRIENDS@PREPARATION। मेरा नाम है कृष्णा। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं क्लास 4 की मैथ्स की बुक Math Magic से Chapter 11 Tables and Shares, और इस चैप्टर का यह है सेकंड पार्ट। इससे पहले मैंने आपको इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट करवाया था, जिसके अंदर हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 6 तक सॉल्व किया था। अब जो मैं करवाऊंगा आपको ये क्वेश्चन नंबर 7 ऑनवर्ड स्टार्ट करवाऊंगा। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है इजी ट्रिक। तो चलो फिर स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन और प्रेस करो ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। और हाँ, वीडियो को लाइक जरूर कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए और ऐसी एजुकेशनल वीडियो ला सकूं। तो जैसे ये देख रहे हो पिक्चर के अंदर, ये स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है कि एक बच्चा है जिसका नाम है बंटी और एक बच्ची है जो दिखाई दे रही है, इसका नाम है गुड्डू। इन दोनों के बीच में आपस में कुछ बातचीत चल रही है और यहाँ ये बोला जा रहा है कि I do not know the multiplication table of 7, यानी बंटी को 7 का टेबल नहीं आता है। तो गुड्डू रिप्लाई करती है I know the table till 5 but there is a easy trick. अच्छा, अब ये कह रही है कि मुझे जो टेबल आते हैं वो 5 तक टेबल आते हैं, बट मेरे पास एक ट्रिक है, बहुत इजी सा, इजी सा एक ट्रिक है। I can make the table of 7 with the tables of 2 and 5। कि मैं क्या कर सकती हूँ कि अगर मुझे 7 का टेबल बनाना है तो मैं 5 के और 2 के टेबल को कंबाइंड करके 7 का टेबल बना सकती हूँ, ऐसा गुड्डू कहती है। तो चलो फिर यही है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 7। तो आपने क्या करना है, इस क्वेश्चन को नोट करना है और देखो भी क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। तो अगर आपको 2 का टेबल आता है अच्छे से और 5 का टेबल अच्छे से आता है तो आप 7 का टेबल बहुत इजीली लिख सकते हो। तो ये आपको सबसे पहले क्या करना है, इसे नोट करना है और जो 2 का टेबल आपको आता है उसे एज इट इज जैसे यहाँ पे नोट किया गया है इस तरह से आपको नोट कर लेना है। जैसे आप जानते हो कि जब 1 और 2 को मल्टीप्लाई करते हो 2 होता है, या फिर आप ऐसे, ऐसे भी बोलते हो 2 1 जा 2, यहाँ पे 1 मल्टीप्लाई बाय 2 कर लिया गया है, यानी रिवर्स कर दिया गया है और कुछ नहीं है। 2 मल्टीप्लाई बाय 2 है, फिर 3 मल्टीप्लाई बाय 2 है, 4 मल्टीप्लाई बाय 2 है, 5 मल्टीप्लाई बाय 2 है, और इस तरह से 10 मल्टीप्लाई बाय 2 तक आपको ऐसे लिख लेना है। और जो भी रिजल्ट आता है आपका वो आपने नीचे यहाँ पे लिख लिया, यानी 2 का टेबल लिख लिया आपने। इसी तरह से जो 5 का टेबल है उसको भी ऐसे ही आपको लिख लेना है कि 1 मल्टीप्लाई बाय 5, 2 मल्टीप्लाई बाय 5, और इसी तरह लास्ट में आपके पास क्या हो जाएगा 10 मल्टीप्लाई बाय 5। तो जितने भी ये नंबर्स आपके पास इस मल्टीप्लीकेशन में, इसको एज इट इज आपको लिख लेना है। और फिर जब आप 7 का टेबल बनाना है तो जो भी इसका रिजल्ट आया था आपके पास, यानी सोल्यूशन में आपने क्या करना है कि जो भी इसका रिजल्ट आया था उस रिजल्ट को यूज करके हम लोग क्या करेंगे, 7 का टेबल को कंप्लीट करेंगे। बहुत सारे बच्चे ऐसे कहेंगे कि सर हमें तो 7 का टेबल पहले से ही आता था। आता होगा, कोई बड़ी बात नहीं है, पर हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एक इजी ट्रिक सीख रहे हैं जिससे अगर हमें कोई टेबल नहीं भी आता हो तो भी हम सीख सकते हैं, उसे कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये जो टोटल आया था यहाँ पे इसका रिजल्ट आया था 2 4 6 इस तरह से, यानी 2 के टेबल का जो आपके पास रिजल्ट है। और उसी तरह से टेबल ऑफ 5 यानी 5 के टेबल का जो रिजल्ट है उन दोनों को यूज करके हम 7 का टेबल बना रहे हैं। तो देखो यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 5 है, जब प्लस करोगे यानी 2 प्लस 5 करोगे सेवन आ जाएगा। इसी तरह यहाँ देखो फोर है, यहाँ टेन है, इनको प्लस करोगे यानी फोर प्लस टेन करोगे आपके पास फोर्टीन हो जाएगा। और उसके बाद ये सिक्स है, ये फिफ्टीन है, यानी सिक्स प्लस फिफ्टीन करोगे आपके पास ये रिजल्ट आ जाएगा। इसी तरह से रिमेनिंग जितने भी हैं सब इसी तरह से सॉल्व हो रखे हैं। लास्ट वाला मैं करता हूं कि ट्वेंटी प्लस फिफ्टी करेंगे तो सेवेंटी आ जाएगा। और इसी तरह से बाकी जो रिमेनिंग है आप लोग इसे कंप्लीट कर सकते हो, यानी टू का टेबल लिखोगे, फाइव का टेबल लिखोगे और इनको प्लस करके इस तरह से दिखा करके कंप्लीट कर लोगे। ध्यान रखना एक मिस्टेक ये होती है कि यहाँ पे आपको मल्टीप्लीकेशन का साइन लगाना है और नीचे जो लगाओगे आप, यानी जैसे मुझे अगर यहाँ लिखना हो तो एट प्लस ट्वेंटी लिखूंगा मैं, मल्टीप्लाई का यहाँ पे मत लगाना, अगर मल्टीप्लाई का लगाओगे तो गलत हो जाएगा। कई बार बच्चे इस तरह की मिस्टेक करते हैं, तो ये जो मिस्टेक है इसे अवॉइड करनी है। यानी जैसे ये फिफ्टीन है और थर्टी फाइव है तो इन दोनों को प्लस में लिखना है यहाँ पे। उसी तरह नेक्स्ट क्या आपके पास सिक्सटीन प्लस फोर्टी जो है इसे प्लस में लिख लोगे, फिर एटीन प्लस फोर्टी फाइव है इसे भी आप क्या करोगे प्लस में ऐसे लिख के अपना आंसर कंप्लीट कर सकते हो। तो ये था आपके लिए क्वेश्चन नंबर सेवन। अच्छा, अब ये जो गुड्डू है वो कुछ और आगे बताया जा रहा है कि अब आगे क्या होता है। See how I added the two numbers in the yellow box to get the table of seven, यानी कि टेबल ऑफ सेवन के लिए इसने क्या किया, इन दोनों बॉक्स का जो रिजल्ट था उसे यहां प्लस कर लिया, वही जो आपने भी सॉल्यूशन में कहा। तो अब बंटी कहता है आह it is easy, I can also make the table of seven with the with the table of four and three. अच्छा, अब ये कहता है जिस तरह से फाइव को और टू को प्लस करके क्या रिजल्ट बनाया, सेवन बनाया गया, तो उसी तरह से कह रहा है कि मैं फोर को और थ्री को प्लस करूंगा तो मेरे पास रिजल्ट क्या आएगा, सेवन आ जाएगा। यानी फोर के टेबल से और थ्री के टेबल से हम लोग क्या कर सकते हैं कि सेवन का टेबल कंप्लीट कर सकते हैं, इसे बना सकते हैं। ऐसा कौन बोल रहा है, बंटी बोल रहा है, ठीक है। तो यही आपके लिए क्वेश्चन नंबर एट हो जाएगा। तो सेवन क्वेश्चन करने के बाद नेक्स्ट जो आपका एट क्वेश्चन है कुछ इसी तरह से है। तो पहले आप क्या करोगे, क्वेश्चन नंबर एट को नोट कर लोगे, जिसमें आपसे बोला जा रहा है help Bunty to make the table of seven, कि उसे सेवन का टेबल बनाने में हेल्प करो यूजिंग टेबल फोर एंड थ्री, कि फोर और थ्री का टेबल यूज करके आपने क्या करना है, सेवन का टेबल लिखना है। कुछ बच्चे कहेंगे सर डायरेक्ट लिख दें क्या, भाई डायरेक्ट नहीं लिखना है, क्वेश्चन में जैसे इंस्ट्रक्शन है उसके अकॉर्डिंग ही आपको करना है। तो यहाँ पहले सॉल्यूशन लिखोगे और उसके बाद टेबल ऑफ फोर लिखोगे, ठीक है। तो one multiply by four, two multiply by four, three multiply by four, four multiply by four, और इस तरह से लास्ट में आपके पास क्या आ जाएगा, टेन मल्टीप्लाई बाय फोर, ठीक है। इसे कंप्लीट कर लोगे तो जब आप इसे कंप्लीट करोगे कुछ इस तरह से सिक्सटीन आ जाएगा, यहाँ ट्वेंटी आ जाएगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा, फिर ट्वेंटी फोर के बाद ये ट्वेंटी एट आ जाएगा, थर्टी टू आ जाएगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा, और फाइनली यहाँ पे क्या आएगा, फोर्टी आ जाएगा। तो ये आपने क्या किया, फोर का टेबल कंप्लीट कर लिया। अब इसी तरह से नेक्स्ट क्या करना है आपने, थ्री का टेबल को कंप्लीट करना है, ठीक है। तो यहाँ पहले मैं मल्टीप्लीकेशन का मैं साइन लगा देता हूं, क्योंकि कई बार हम लोग क्या करते हैं क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं और ये साइन लगाना भूल जाते हैं, इसलिए सबसे पहले आप क्या करोगे, इसे साइन लगाना भूलना नहीं है आपको, ये बात याद रखनी है। तो यहाँ पे टू स्टेप तक तो मल्टीप्लाई करके आपको दे रखा है, थ्री थ्री से आपके पास क्या हो जाता है, नाइन हो जाता है, फोर फोर थ्री जा या थ्री फोर जा अगर बोलो तो ट्वेल्व हो जाता है। इसी तरह नेक्स्ट आपके पास फिफ्टीन हो जाएगा, एटीन हो जाएगा, ट्वेंटी वन हो जाएगा, ट्वेंटी वन के बाद ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन और फाइनली थर्टी हो जाएगा। अब सेवन का टेबल लिखना है तो मैं क्या करूंगा, जैसे यहाँ पे सेवन है, सेवन किससे बना, फोर प्लस थ्री करने से सेवन बन गया, तो एट प्लस सिक्स करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, फोर्टीन आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्या है, ट्वेल्व प्लस नाइन करेंगे तो हमारे पास ट्वेंटी वन आ जाएगा। ट्वेल्व सिक्सटीन प्लस ट्वेल्व करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, ट्वेंटी एट आ जाएगा। फिर ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन, देखो कुछ बच्चे कहेंगे सर ये कहां से नंबर आ रहे हैं, तो देखो भाई ये जो रिजल्ट है यहाँ का और ये जो रिजल्ट है, इन दोनों को मैंने नीचे लिखा, इनको प्लस किया तो मेरे पास क्या आएगा, थर्टी फाइव आ जाएगा। और इसी तरह फर्दर आपको आगे बढ़ना है, ट्वेंटी फोर और एटीन प्लस करोगे तो आपके पास क्या आएगा, फोर्टी टू आ जाएगा। ट्वेंटी एट प्लस ये ट्वेंटी फोर था, ठीक है, ट्वेंटी एट प्लस ट्वेंटी वन करोगे तो आपके पास फोर्टी नाइन आ जाएगा। फिर नेक्स्ट आपके पास थर्टी टू प्लस ट्वेंटी फोर करोगे, ठीक है, थर्टी टू ये रहा और ट्वेंटी फोर ये रहा, इन दोनों को जब आप प्लस करोगे तो आपके पास आ जाता है फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। तो यहां पे क्या करेंगे हम लोग, फिफ्टी सिक्स लिख देंगे। और उसके बाद नेक्स्ट है थर्टी सिक्स प्लस ट्वेंटी सेवन, ठीक है, इन ट्वेंटी फोर तक यहां प्लस किया था, यहां ट्वेंटी सेवन आ रहा है, ट्वेंटी सेवन को प्लस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, सिक्सटी थ्री आ जाएगा। और फाइनली लास्ट में फोर्टी प्लस थर्टी करोगे तो ये आपके पास ये सेवेंटी हो जाएगा। और इस तरह से क्वेश्चन नंबर एट को आप लोग कंप्लीट कर सकते हो। बहुत इजी है, आसानी से कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, अब जैसे क्वेश्चन नंबर एट कंप्लीट करते हो तो नीचे देखो नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर नाइन है आपके लिए, नीचे देखो, और क्वेश्चन है which two tables will you use for writing the table of twelve. अच्छा, अब नेक्स्ट आपसे बोला जा रहा है कि आप ट्वेल्व का टेबल अगर आपको कंप्लीट करना है तो कौन कौन से टेबल यूज करोगे ये बताओ। बहुत सारे तरीके हैं, आप कह सकते हो सर ट्वेल्व बनाने के लिए सिक्स और सिक्स के टेबल के भी कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास क्या रिजल्ट आएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, एट का टेबल है आपके पास तो एट और फोर करोगे तो भी आपके पास ट्वेल्व आ जाएगा। और भी बहुत सारे तरीके हैं कि आप टेन का टेबल और टू का टेबल ले लो, उससे भी हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप बहुत सारे तरीके से इसको लिख सकते हो, ठीक है। तो मैं यहां क्या करता हूं, सबसे इजी वाला ले लेते हैं भाई, टेन और टू वाला तो सबसे इजी वाला है ना। आप टेन टू के टेबल से भी कर सकते हो, एट फोर के टू के टेबल से भी कर सकते हो, या फिर सिक्स और सिक्स के टेबल से भी, मतलब दो बार सिक्स का टेबल यूज करो उससे भी कर सकते हो। आप किसी भी कॉम्बिनेशन को यूज करके इस टेबल को कंप्लीट कर सकते हो। तो जैसे यहाँ पे आंसर में आपसे बोला गया इसके आंसर को लिखने के लिए कि कौन कौन से टेबल की कॉम्बिनेशन बना सकते हो, बना तो कई सारे सकते हो, लेकिन हम लोग क्या करेंगे फाइनली एक पे अपने आंसर को कर लेंगे। तो पहले क्या करेंगे, सोल्यूशन लिखेंगे, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है इसे नोट करोगे, क्वेश्चन नोट करने के बाद ये जो नाइन्थ है, ठीक है, ये सोल्यूशन नंबर नाइन यहाँ पे मैंने लिख दिया। उसके बाद जो भी टेबल है, सपोज हमें टेबल क्या बनाना है, ट्वेल्व का टेबल बनाना है, तो ट्वेल्व के लिए मैं क्या करूंगा, टेबल ऑफ टू लिख लेता हूं, सबसे इजी वाला टेबल ऑफ टू। और टेबल ऑफ टू क्या है आपके पास, तो आप कहोगे सर टू मल्टीप्लाई बाय, मैं डायरेक्ट ऐसे लिख दूं, टू मल्टीप्लाई बाय वन टू हो गया, फिर टू मल्टीप्लाई बाय टू फोर हो गया, और इस तरह से टू मल्टीप्लाई बाय टू मल्टीप्लाई बाय थ्री करोगे आपके पास, ठीक है, तो ये आपके पास सिक्स आ गया। टू मल्टीप्लाई बाय फोर करोगे, पहले मैं एक बार ऐसे लिख लेता हूँ, two multiply by five, two multiply by six, two multiply by seven, two multiply by eight और टू मल्टीप्लाई बाय नाइन, थोड़ा स्पेस कम हो रहा है ना, टू मल्टीप्लाई बाय टेन। अच्छा, अब मैं यहाँ पे कंप्लीट कर लेता हूँ, एट आ गया, टेन आ गया, ट्वेल्व आ गया, फोर्टीन आ गया हमारे पास, ठीक है, सिक्सटीन आ गया, सिक्सटीन के बाद एटीन आ गया और फाइनली ट्वेंटी आ गया। तो मैंने यहाँ पे किया कि टेबल ऑफ टू लिख लिया, ठीक है, थोड़ा सा इधर लिखना था मैंने इधर लिख लिया। उसका नेक्स्ट क्या कर लेते हैं हम लोग कि टेबल ऑफ टेन कर लेते हैं, बहुत ईजी है, है ना, कि टेन मल्टीप्लाई बाय वन टेन हो गया, टेन मल्टीप्लाई बाय टू ट्वेंटी हो गया, टेन मल्टीप्लाई बाय थ्री करेंगे तो हमारे पास थर्टी आ जाएगा, थर्टी है, थर्टी सिक्स नहीं है भाई, थर्टी है, ठीक है। टेन मल्टीप्लाई बाय फोर करोगे तो आपके पास फोर्टी आ जाएगा, टेन मल्टीप्लाई बाय फाइव करोगे फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है, टेन मल्टीप्लाई बाय सिक्स करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, सिक्सटी आ जाएगा। फिर इसी तरह से फर्दर जल्दी जल्दी कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। टेन का टेबल तो बहुत आसान है, सभी बच्चे को याद भी हो गया होगा, ठीक है, तो इसलिए मैं डायरेक्ट थोड़ा सा जल्दी कर ले रहा हूँ कि लास्ट में ये नाइनटी हो गया और ये फाइनली लास्ट में टेन टेन जा हमारे पास क्या होता है, वन हंड्रेड होता है। और हमें जो रिजल्ट चाहिए, हमें रिजल्ट चाहिए ट्वेल्व का टेबल चाहिए, तो आप लिख सकते हो कि टेबल ऑफ ट्वेल्व, ठीक है, ये लिखना है। तो मैं क्या करूंगा, टू प्लस टेन करूंगा। आप कहोगे सर टू कहां से आया, तो टू के टेबल से, टेन कहां से आया, टेन के टेबल से, तो जब इनके प्लस करेंगे ट्वेल्व हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद फोर प्लस ट्वेंटी करेंगे तो मेरे पास क्या आएगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा। और नेक्स्ट क्या है, सिक्स प्लस थर्टी करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा। और इसी तरह से फर्दर आप ऐड करते जाओगे और अपना रिजल्ट निकालते जाओगे। ये आपके पास फोर्टी है, फोर्टी का मतलब ये आपके पास फोर्टी एट आ जाएगा। अच्छा, उसके बाद टेन है इधर और इधर क्या है, आ, इधर आपके पास फिफ्टी है, तो फिफ्टी प्लस टेन सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, टेन के बाद यहाँ ट्वेल्व आ जाएगा और इधर फिफ्टी था, फिफ्टी का नेक्स्ट क्या है, सिक्सटी है, सिक्सटी, तो ये आपके पास प्लस करने के बाद सेवेंटी टू आ जाएगा। अब ध्यान रखना भाई, यहाँ पे प्लस का साइन आना चाहिए, इन दोनों में मल्टीप्लीकेशन का साइन था, यहाँ प्लस का साइन, इस चीज की गलती मत करना कि कई बार हम लोग जल्दबाजी में ये गलती कर देते हैं, इसलिए मैं बार बार बता रहा हूँ इस चीज को अवॉइड करना, ये मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। अच्छा, फिर उसके बाद सिक्सटीन है, तो सिक्सटीन प्लस एटी करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। और नेक्स्ट हमारे पास एटीन प्लस नाइनटी है, जब हम इसे प्लस करेंगे तो हमारे पास वन हंड्रेड एट आ जाएगा। और फाइनली लास्ट में क्या है, यहाँ पे ट्वेंटी है और यहाँ पे हंड्रेड है, यानी कि ट्वेंटी प्लस हंड्रेड करोगे तो आपके पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, वन हंड्रेड ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। मैंने एक तरीके से बता दिया आपको कि आपने क्या किया, टू के टेबल को और टेन के टेबल को यूज किया और दोनों को मिला के आपने क्या बना दिया, ट्वेल्व का टेबल बना दिया, ठीक है, इस तरह से। तो इस तरीके से आप इसे ट्वेल्व का टेबल को कंप्लीट कर सकते हो। अब चाहो तो डिफरेंट कॉम्बिनेशन भी बना सकते हो, वो भी आपका आंसर करेक्ट होगा। जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको बोला कि सिक्स के टेबल से भी कर सकते हो टू टाइम्स लिख करके, या फिर एट का और फोर का टेबल यूज करके भी आप इसे कर सकते हो, वो तो आपकी मर्जी है, आप इस तरीके से भी बना सकते हैं। कुछ बच्चे कहेंगे सर सेवन का और फाइव का टेबल को मिला के कर लें क्या, तो आप इससे भी कर सकते हो। यानी कि आप बहुत सारे तरीके से इस क्वेश्चन के आंसर को कर सकते हो, बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। और कुछ बच्चे कहेंगे सर इलेवन का टेबल और वन का टेबल से करें, हाँ भाई इलेवन के टेबल को और वन की काउंटिंग लिख करके भी आप इसे कंप्लीट कर सकते हो, काउंटिंग वन से लेकर टेन तक लिख करके। तो बहुत सारे तरीके हैं इस क्वेश्चन नंबर को सॉल्व नाइन को सॉल्व करने के। तो आपको जो सा सबसे इजी लग रहा है उस तरीके से करो। मैंने आपको किससे करवाया, टेन प्लस टू से करवाया, ठीक है। चलो अब क्वेश्चन नंबर नाइन कंप्लीट करने के बाद, यानी जो इजी ट्रिक था इस टॉपिक को हमने बिल्कुल कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। अब आपको टेबल बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए भाई। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारे पास वो टॉपिक है how many cats, यानी कि अब हमें यहाँ नंबर ऑफ कैट्स जो है उसको काउंट करना पड़ेगा इस क्वेश्चन के अंदर, जो भी अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो आने वाले हैं। और प्रीवियस क्वेश्चन बच्चों हमारा था क्वेश्चन नंबर नाइन, तो आप समझ गए होंगे कि नेक्स्ट जो होगा हमारे लिए वो क्या होगा, क्वेश्चन नंबर टेन होगा, ठीक है। तो ये आपके लिए क्वेश्चन नंबर टेन है, पहले से पढ़ लेते हैं। Some of Gayatri's cat were playing in a box. When she try to count all the cats were see, see were legs. अच्छा, एक बॉक्स के अंदर इसके सारे कैट, ये गायत्री है, इसके सारे कैट एक बॉक्स के अंदर खेल रहे थे, लेकिन जब वो काउंटिंग करने जा रहे थे उनके सिर्फ लेग्स यानी उसके जो पैर है वो दिखाई दे रहे थे। जैसे आप यहाँ पिक्चर में देख सकते हो कि आपको यहाँ पे इसके लेग्स, कैट के लेग्स ही यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। सी काउंटेड 28 लेग्स, तो जब उसने काउंट किए इन सबके लेग तो कितने हुए, 28 हो गए। How many cats are there in a box, तो अब आपको नंबर ऑफ कैट कितने हैं ये काउंट करके बताना है, ये क्वेश्चन है आपके लिए। तो सिंपली आप इस क्वेश्चन के आंसर के लिए क्या कर सकते हो, सबसे पहले तो भाई सोल्यूशन लिख लोगे, ठीक है। ये क्वेश्चन लिखने के बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन लिख लेना और लिखने के बाद यहाँ सोल्यूशन लिखोगे, और सोल्यूशन लिखने के बाद यहाँ पे लिखोगे कि नंबर ऑफ लेग्स, ठीक है। तो नंबर ऑफ लेग्स कितने हैं, ट्वेंटी एट है, ठीक है। अब जैसे क्वेश्चन पूछा गया कि आपको बताना है कि नंबर ऑफ कैट आपको बताने कितने कैट है, तो आप क्या करोगे, number of cat is equal to twenty eight divide by four करेंगे। आप कहोगे सर ये फोर कहां से आया, तो आपको पता होना चाहिए कि कैट जो होता है, ठीक है, एक जो एनिमल है उसके कितने फोर होते हैं, वो सॉरी कितने लेग होते हैं, फोर तो लेग होते हैं भाई, क्या बोल रहा हूं मैं, ठीक है, कि number of leg, number of leg of cat, legs कितने होते हैं, फोर होते हैं, ठीक है। तो it means four से डिवाइड करेंगे, तो बस इजी है, ट्वेंटी एट को फोर से डिवाइड कर लो तो फोर सेवन जा कितने होते हैं, ट्वेंटी एट होते हैं। जब इसे सॉल्व कर लोगे तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, सेवन आएगा। तो आप आंसर क्या लिख सकते हो, सेवन कैट्स अपने आंसर लिख सकते हो, ठीक है। तो गायत्री थोड़ा सा कंफ्यूज हो रही है, उसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करते हैं। तो वो कह रही है एट लेग्स मींस टू कैट। अच्छा, उसको इतना याद है कि भी फोर लेग होगा तो कितने वन कैट होगा। तो ये कह रही है एट लेग का मतलब कितने हुआ, टू कैट हो गया। फिर उसने सोचा कि ट्वेल्व लेग का मतलब कितने कैट हो गए, तो यहाँ पे फिल कर दो, कितने हो गए, थ्री कैट हो गए। ठीक है, इस तरह से आपको इसे फिल कर लेना है। तो ये तो क्वेश्चन नंबर टेन था, बहुत इजी था। अगर आपको डिवाइड करना अच्छे से आता है तो ये जो क्वेश्चन है बहुत इजी है और आप इसे आसानी से कर सकते हो। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन इसी टाइप के हम लोग करते हैं। तो जो आपने क्वेश्चन नंबर टेन किया, अब टेन के बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन और इसमें एक टेबल आपको ये फिल करना है। अगर टेबल ध्यान से देखोगे तो ऊपर आपसे लिखा गया है, जो फर्स्ट रो में लिखा गया है कि how many legs, यहाँ पे लेग्स आपको फाइंड करने के लिए बोला जा रहा है और नीचे बोला जा रहा है कि how many cats, cats कितने वो बताने हैं। तो जैसे कैट है, पहले पहले हम लोग कैट की काउंटिंग कर लेते हैं। तो आपने ध्यान दिया होगा जब आपने इसे सॉल्व किया तो टोटल आपके पास कितने आए थे, सेवन कैट्स आए थे। तो हम लोग क्या करेंगे, इसके क्वेश्चन नंबर इलेवन के सोल्यूशन के लिए क्वेश्चन नंबर इलेवन लिख लोगे और सोल्यूशन लिखने के बाद इसके जो आंसर करना स्टार्ट करोगे यहाँ पे, तो आप लोग क्या करोगे, पहले वन टू फिर ये थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन और ये एट, चलो एक एक्स्ट्रा कर लेते हैं, ठीक है, एट तक कर लेंगे हम लोग। तो यहाँ पे इस तरह से आपको लिख लेना है। अब ये देखो, यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो कैट है एनिमल, उसके लेग्स कितने होते हैं, फोर होते हैं, यानी कि वन कैट है तो फोर है लेग्स, टू कैट है तो एट लेग हो गए, थ्री कैट है तो यहाँ पे कितने हो गए, ट्वेल्व। कहोगे सर कैसे आ रहा है ये, तो सिंपली ए या फोर का टेबल चल रहा है, अगर ध्यान से देखोगे कि फोर मल्टीप्लाई बाय वन करते हो तो आपके पास फोर आ जाता है, फोर मल्टीप्लाई बाय टू करते हो आपके पास एट आ जाता है। नेक्स्ट देखो फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री करोगे ट्वेल्व आ जा रहा है, आ रहा है ना ट्वेल्व, ठीक है। उसी तरह से आप आगे बढ़ोगे फोर मल्टीप्लाई बाय फोर करोगे सिक्सटीन आएगा, तो हम यहाँ क्या करेंगे सिक्सटीन लिख देंगे। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है फोर मल्टीप्लाई बाय फाइव करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, ट्वेंटी आएगा, तो मैं यहाँ पे क्या फिल कर दूंगा, ट्वेंटी फिल कर दूंगा। नेक्स्ट है फोर मल्टीप्लाई बाय सिक्स करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, ट्वेंटी फोर हो जाएगा, तो ट्वेंटी फोर यहां लिख दूंगा। आप कहोगे सर बाकी के लिए स्पेस नहीं है आपके पास, कहां करोगे, भाई मैं कहूंगा थोड़ा नीचे कर लेता हूं। फोर मल्टीप्लाई बाय सेवन करूंगा ट्वेंटी एट आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या करूंगा ट्वेंटी एट लिख दूंगा। और फाइनली हमारे पास लास्ट में क्या है, एट नंबर है, तो मैं क्या करूंगा फोर मल्टीप्लाई बाय एट करूंगा तो थर्टी टू आ जाएगा, तो it means thirty two हमारे पास ये रिजल्ट आ गया। अब यहाँ पे नीचे क्वेश्चन में ये भी था कि सो ट्वेंटी एट लैक्स मींस कि ट्वेंटी एट लाख का मतलब कितने कैट हो गए, तो पहले हम ट्वेंटी एट को आइडेंटिफाई कर लेते हैं। तो जब आप ट्वेंटी एट को आइडेंटिफाई करोगे तो देखो ये रहा आपके पास ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट कितने कैट है यहाँ पे, तो नंबर ऑफ कैट कितने हो गए आपके पास, सेवन हो गए। तो यहाँ पे अपना आंसर में क्या लिख दोगे, सेवन लिख दोगे, कितने कैट है, सेवन कैट है, बस इतना ही करना है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या है, आपने ये कैलकुलेशन जो है ना, ये सोल्यूशन में ये सारी कैलकुलेशन करके आपको दिखाना है, अभी डायरेक्ट फिल मत करना, अगर आप डायरेक्ट फिल करोगे तो थोड़े से कम नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना कि डायरेक्ट फिल आपको इसे नहीं करना है, इसे सॉल्व करके दिखाना भी है। बहुत सारे बच्चे शॉर्टकट करते हैं, तो शॉर्टकट करोगे तो मार्क्स भी शॉर्टकट जैसे ही मिलेगा, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन करने के बाद नेक्स्ट है आपके लिए ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन क्या है, और तब तक आप क्या करोगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को नोट करोगे अपनी कॉपी में।
Billu has kept his chicken in a box. अच्छा, अब एक बच्ची थी जो प्रीवियस क्वेश्चन हम लोग कर रहे थे, तो यहाँ पे गायत्री ने क्या किया था कि उसके जो कैट थे उसने उसको बॉक्स में डाल दिया था, सब खेल रहे थे। अब इसी तरह एक बच्चा है जिसका नाम है बिल्लू। अब बिल्लू ने क्या किया, उसके जो चिकन यानी जो उसकी मुर्गी वगैरह है उसको उसने बॉक्स में डाल दिया। ही काउंटेड 28 लेग्स, और उसने जब काउंट किया तो उनके लेग कितने हैं, 28 है। अब क्वेश्चन ये है आपके लिए कि how many chickens are there, यानी कि कितनी मुर्गी हैं आपको ये बतानी है। तो पहले तो क्वेश्चन लिख लोगे, ठीक है, और क्वेश्चन लिखने के बाद आपने क्या करना है, सोल्यूशन लिख लेना है। अच्छा, अब सोल्यूशन लिखने के बाद सबसे पहली चीज तो ये देखनी है आपको नंबर ऑफ लेग कितने हैं, 28 है, ठीक है भाई। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सोल्यूशन नंबर 12 और पहले लिखेंगे number of legs of animal कौन सा है, तो I think ये चिकन है, ठीक है, चिकन कह लो हैन कह लो, बात वही है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ लिखे number of leg of chicken, ठीक है, चिकन, तो ये हमारे पास 28 है और हमें फाइंड आउट करना है कि नंबर ऑफ चिकन्स कितने हैं, यानी कितनी मुर्गियां हैं, हमें ये फाइंड आउट करना है। तो 28 को डिवाइड करूंगा 2 से। आप कहोगे सर आप यहाँ पे 2 से डिवाइड क्यों कर रहे हो, पहले तो 4 से कर रहे थे, अब 2 से क्यों कर रहे हो। तो मैं यहाँ पे आपको एक, एक बात यहाँ पे लिख के दे देता हूं यहाँ पे कि number of leg legs of chicken chickens is equal to 2। इसके लेग कितने हैं, 2 है, ठीक है, इस वजह से मैं यहाँ पे 2 से डिवाइड कर रहा हूं। लेकिन कैट के केस में कितना था, 4 था, इसलिए मैं 4 से डिवाइड कर रहा था, ठीक है। और चिकन के केस में कितना है, 2 है, इसलिए मैं 2 से डिवाइड कर रहा हूं। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे 28 को 2 से डिवाइड कर लेना है, तो 2 1 जा 2, ये आपका सॉल्व हो गया। अब 8 आ गया नीचे, तो 2 के टेबल से डिवाइड करोगे, 2 4 जा 8 हो जाता है, तो आपके पास रिजल्ट क्या है, 14 आया, तो आप कह सकते हो 14 चिकन्स, ठीक है। तो ये आपके पास आंसर हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप क्वेश्चन नंबर 12 को बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए भाई, ठीक है। अच्छा, जैसे आप क्वेश्चन नंबर 12 कंप्लीट कर लेते हो तो अब उसके बाद नेक्स्ट क्या है आपके लिए, क्वेश्चन नंबर 13 है। अब 13 को भी देख लेते हैं, इसके अंदर क्या बोला जा रहा है। तो इस क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि Leela has Leela has not gone to school for 21 days. अच्छा, पहले हमने गायत्री की प्रॉब्लम सॉल्व करी, फिर हमने बिल्लू की सॉल्व करी, अब चलो भी इस लीला की भी प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हैं। तो इसके बारे में बताया जा रहा है Leela has not gone to school for 21 days, यानी कि 21 डेज से वो अपने स्कूल नहीं गई है, छुट्टी कर रही है। अब क्यों छुट्टी कर रही है भाई मुझे तो नहीं पता, बट छुट्टी कर रही है। कई बच्चे कर लेते हैं लॉन्ग छुट्टी, हो सकता है उसकी तबीयत खराब हो। For how many weeks was she away from school, तो आपको ये बताना है कि डेज में तो आपको गिवन है कि भी ये 21 डेज से स्कूल नहीं जा रही, आपको वीक में बताना है कि कितने वीक में स्कूल नहीं गई है, ये आपको कैलकुलेट करके बताना है। तो इस क्वेश्चन में यानी क्वेश्चन नंबर 13 में आप क्या कर रहे हो, ये सीख रहे हो कि डेज को वीक में कन्वर्ट करना। तो पहले तो आप सोल्यूशन लिख लोगे, ठीक है, और सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन नंबर 13 लिख लोगे। अच्छा, उसके बाद लिखोगे नंबर ऑफ डेज, तो नंबर ऑफ डेज आपके पास कितने है, ट्वेंटी वन डेज है, ठीक है। डेज वहां भी लिख दिया, चाहो दोबारा लिखो या मत लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ट्वेंटी वन लिखने से भी हो जाएगा, पर मैंने यहाँ लिख दिया ताकि आपको समझ में आ जाए। अच्छा, इस क्वेश्चन में हम लोग क्या कर रहे हैं बच्चों, सीख रहे हैं जब आपके पास डेज गिवन हो और डेज को किसमें कन्वर्ट कर रहे हो, वीक में कन्वर्ट कर रहे हो, ठीक है। कैसे करते हैं डेज को वीक में कन्वर्ट, वो मैं आपको सिखा रहा हूं इसके अंदर, ठीक है, ये ट्रिक है। अच्छा, अब आपको ये याद रखना है इससे पहले कि in one week, in one week we have seven days. ये फैक्ट आपको याद रखना है कि वन वीक में कितने डेज है, सेवन सेवन डेज होते हैं। या फिर इसको आप ऐसे भी कह सकते हो कि one week is equal to seven days, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो इसी चीज को यूज करेंगे हम अपने क्वेश्चन में और इसके बाद इसे सॉल्व करेंगे। ये जो फैक्ट मैं आपको बता रहा हूं ये सारा, ये भाई लिख करके कहीं अच्छी जगह रख लेना, भूलना मत। वैसे तो आपको पता ही होगा, बट अब यहां पे क्यों करवा रहा हूं वो बताता हूं। अब जैसे मैंने आपको बताया कि हम लोग डेज को कन्वर्ट किसमें कर रहे हैं, वीक में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो जब भी हमें डेज को वीक में कन्वर्ट करना होता है तो हमें डिवाइड करना होता है, और डिवाइड किससे करेंगे, सेवन से करेंगे। सेवन से क्यों करेंगे, क्योंकि मैं आपको रीजन बता चुका हूं कि one week is equal to seven days होता है, इसलिए सेवन से इसे डिवाइड हम लोग कर लेंगे और अपना आंसर निकाल लेंगे। तो आप लिख सकते हो कि नंबर ऑफ डेज, ठीक है, sorry number of week, days तो पहले ही था, number of week is equal to हो जाएगा आपके पास 21 डिवाइड बाय सेवन हो जाएगा। तो सेवन बाहर 21 अंदर, तो अब इसे सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन होता है, और इस तरह से आपका ये आंसर आ गया थ्री। तो आप ये कह सकते हो थ्री, ठीक है, ये आंसर हो गया। और स्टेटमेंट में आप लिखोगे तो उस बच्ची का नाम पढ़ लेते हैं भाई, किस बच्ची छुट्टी कर रही है, तो लीला। तो आप कह सकते हो Leela has not gone school for three weeks. क्या लिखोगे कि Leela has not gone school for three weeks, ठीक है। डेज में था, आपने किसमें कन्वर्ट कर दिया, वीक में कन्वर्ट कर दिया और अपना आंसर लिख लिया। तो ये ट्रिक जो है इसे याद रखना कि वीक कैसे आप इसे कन्वर्ट कर सकते हो। एक ट्रिक मैं आपको और बता देता हूं, कई बार क्वेश्चन ऐसा भी आता है कि वीक को डेज में कैसे कन्वर्ट करूं, रिवर्स करना हो, वीक को डेज में कैसे कन्वर्ट करना है। तो यहां पे हम लोग क्या करते हैं स्टूडेंट, मल्टीप्लाई करते हैं सेवन से, बस इतना फर्क है। याद रखना, डेज को कन्वर्ट करना है तो डिवाइड करते हैं सेवन से वीक में लाने के लिए, और वीक से जब डेज में जाना हो, यानी वीक में अगर दे रखा है नंबर ऑफ डेज कैलकुलेट करना है तो सेवन से मल्टीप्लाई कर लोगे। तो इसको यूज करके हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इसके सेकंड पार्ट में हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन तक ही करते हैं, यानी कि हम लोगों ने जो लीला की प्रॉब्लम है इतना ही सॉल्व करते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन की अगर बात करें तो ये फोर्टीन क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा इसके नेक्स्ट पार्ट में, यानी आपको इस चैप्टर का थर्ड पार्ट और देखना है इसके बाद नेक्स्ट, जिसमें हम जंपिंग एनिमल वाला जो टॉपिक है इसे हम लोग इसके अंदर कवर करेंगे और इसके बाद और भी जो क्वेश्चन होंगे हम उनको भी कर लेंगे, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि जब भी मैं लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं, कोई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए कि हाँ भाई सर ने वीडियो डाल दी है। कोई डाउट है, कुछ पूछना है तो आप Instagram पे मुझे फॉलो कर लो, MrKrishnaShah के नाम से सर्च करोगे मैं मिल जाऊंगा, वहां आप मैसेज करके मुझे जो भी क्वेरीज है उसे पूछ सकते हो। वीडियो को लाइक करना ताकि मुझे मोटिवेशन मिले कि आपको वीडियो पसंद आ रही है और मैं आपके लिए ऐसी और वीडियो लेके आऊं। तो अभी के लिए bye bye, thanks for watching.